हेलो दोस्तों, मैं और एक वीडियो के साथ आई हूँ और ये video of course terrace gardening के रिलेटेड है। आ, ये डिमांड पे आया है आपके, आप लोगों ने कहा कि मैडम terrace gardening के डिज़ाइन पे थोड़ा और फोकस दीजिए, तो मैंने कहा ठीक है, बना लेते एक वीडियो। आ, ये वीडियो बेसिकली terrace gardening के बारे में है। आ, जिन्हें terrace gardening बनाना है वो कैसे बना सकते हैं, उनके लिए ये एक इंस्पिरेशन है। आ, बहुत इजी वे में किया है, कुछ टेक्निकल चीज़ें आपको ध्यान रखनी पड़ेगी। आ, मैं यहाँ पे इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताने वाली हूँ कि आपको किस स्टेप में गार्डन को डेवलप करना है। जब हम kitchen garden बोलते हैं तो इसका मतलब ये है कि उसमें हम मैक्सिमम सब्जियाँ उगाने वाले हैं, सब्जियाँ उगाने वाले हैं, फल फूल उगाने वाले हैं जो हम खाने वाले हैं, जो हम बॉडी के अंदर डालने वाले हैं। तो नेचुरल है कि हम इसे ऑर्गेनिक तरीके से ही डेवलप करेंगे, राइट। हम सबको पता है केमिकल फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स के एडवर्स इफ़ेक्ट्स क्या हैं, तो हम उसे बिल्कुल यूज़ नहीं करने वाले हैं। अभी जब आप गार्डन बनाते हो तो हमें पता है कि हमें kitchen garden बनानी है। kitchen garden बनानी है मतलब वो सब्जी या वो फल जो हम खाने वाले हैं। तो पहली बात तो काफ़ी कुछ पॉइंट्स होते हैं इसमें ध्यान रखने के लिए, क्योंकि कई बार क्या होता है ऐसे ही बना लेते हैं लोग और फिर ड्रेनेज का इशू हो जाता है, या फिर सनलाइट नहीं मिलती, या फिर पेस्ट का अटैक होता है, या फिर वेट की वजह से terrace रूफिंग को तकलीफ़ होती है। ये सारे प्रॉब्लम्स होते हैं, तो वो सारे प्रॉब्लम्स इस वीडियो में सॉल्व हो जाएंगे आपके। आ, मैं पूरी जानकारी देने वाली हूँ इस वीडियो में कि terrace gardening स्टार्ट करने के पहले आपको क्या करना चाहिए, कौन से बारीकी चीज़ों का आपको ध्यान रखना चाहिए, किस टाइप की मिट्टी होनी चाहिए, किस टाइप के plants होने चाहिए, आपको प्लांटर कहाँ से मिलेंगे, plants कहाँ से मिलेंगे, सीड्स कहाँ से मिलेंगे, ये सारी इन्फॉर्मेशन मैं इस वीडियो में देने वाली हूँ। तो बने रहिए और थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और हाँ, उनके साथ शेयर कीजिए जिन्हें इनकी ज़रूरत है, ताकि उनका नुकसान ना हो। वो kitchen garden स्टार्ट करने के पहले या फिर terrace garden स्टार्ट करने के पहले ही ये चीज़ें देखें। आजकल terrace garden पे देखा जाए तो ऐसा कुछ नहीं है जो नहीं उगा सकते हैं। नारियल भी उगाते हैं, कोकोनट भी उगाते हैं terrace पे, तो बट ये चीज़ सब कुछ वेल डिज़ाइन होती है, इसलिए रूफ को कोई तकलीफ़ नहीं होती है। तो ये देखते हैं अभी हम कैसे करने वाले हैं। पहली बात तो आपको देखना है कि आपका घर जो है वो किस डायरेक्शन में है। terrace पे है तो भी फुल टाइम प्रकाश होता ही है, बट सन के जो डायरेक्शन होता है, सन की जो हीट डायरेक्ट प्लांट को मिलनी चाहिए, वो अगर नहीं मिली तो प्लांट अच्छे से ये नहीं रहेगा।
फ्लावरिंग फ्रूटिंग नहीं देगा। तो इसके लिए आपको ध्यान रखना है कि जो आप डायरेक्शन यूज़ कर रहे हो उसके हिसाब से आपको plants लगाने हैं। सेकेंड थिंग, आपको पेपर पे terrace का एक चार्ट बनाना है कि किस तरह से क्या एरिया है मेरा और कैसे मैं उसे यूटिलाइज करने वाली हूँ या करने वाला हूँ। उसके बाद आपको देखना है कि आपका ड्रेनेज सिस्टम कहाँ से है, आपका पाइपिंग कहाँ पे है। तो जहाँ पे terrace का पानी सब निकल के जाने वाला है उसी डायरेक्शन में आपको पॉट्स का भी देखना है, पाइपिंग, क्योंकि सारे पाइपिंग से आप करने वाले हो, kitchen garden करने वाले हो, तो हम सिर्फ बॉटम वाला सॉरी कॉर्नर वाला एरिया नहीं यूज़ करने वाले, पूरा terrace को यूटिलाइज करने वाले हैं। यहाँ स्पेस कम होगा, बैठने के लिए हम थोड़ी बहुत स्पेस रख सकते हैं, अदरवाइज हम पूरा terrace का यूटिलाइज करने वाले हैं। यहाँ पे ड्रेनेज सिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत मायने रखता है। तो जो ड्रेनेज सिस्टम है वो आपको अच्छे से डेवलप करना है, वरना वाटर प्रूफिंग तो हम करेंगे, फिर भी क्या है यहाँ पे हम बड़े-बड़े ग्रो बैग्स रखने वाले हैं, तो पानी बहुत आता जाएगा, तो ग्रीनरी होने की, स्लिपरी होने का बहुत ज़्यादा चांस है। इसलिए हम सारा का सारा पानी ड्रेनेज सिस्टम में डालने वाले हैं डायरेक्ट पाइपिंग से। अभी आपको देखना है कि आपके terrace पे कौन से एरिया में ज़्यादा सनलाइट आती है दिन की, जो मेन धूप आनी चाहिए वो। उसके बाद यहाँ पे जो देखो आप देख सकते हो सॉइल, हमने यहाँ पे सॉइल कैसे बनाई है। इसमें मैक्सिमम कोकोपीट रखा है, थोड़ा बहुत हमने इसमें सॉइल रखी है गार्डन सॉइल, बाकी जियो मैन्योर है, आप देख सकते हो यहाँ पे। और ये सबको हमने अच्छे से मिक्स किया है। इसमें हमने अलग से नीम खली या कुछ भी नहीं डाले हैं, जियो मैन्योर मैक्सिमम डाला है और कोकोपीट है और थोड़ी बहुत गार्डन सॉइल रखी है हमने। ये इसलिए रखा है ताकि थोड़ा सा सपोर्ट मिल सके, ना भी डालो गार्डन सॉइल कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। जब जियो मैन्योर डाल रहे हो उसे अच्छे से मिक्स करना है और उसे वहीं पे रखना है ताकि वो पूरे उस सॉइल के अंदर माइक्रोब्स मिक्स हो जाए। उसके बाद आपको ग्रो बैग लेनी है। आ, मैं रिकमेंड करते हूँ बड़ी ग्रो बैग्स। बड़ी ग्रो बैग लेने की वजह से क्या होता है, प्लांट का रूट सिस्टम जो होता है अच्छे से हो जाता है। आप देख सकते हो यहाँ पे पॉटिंग मिक्स कैसी बनानी है, इसका वीडियो मैंने ऑलरेडी डाला हुआ है, आप वहाँ जाके भी देख सकते हो, उसकी लिंक मैं डाल दूँगी। ये नीचे देख रहे हो ये पालक मेथी और धनिया उगाने के लिए फ्लैट सरफेस, तो हमने नीचे ही रखे हैं ऐसे, क्योंकि फ्लैट चाहिए तो हमने उसे यूटिलाइज़ किया हम। बाकी तो हमने बड़े-बड़े ग्रो बैग्स यूज़ किए हैं। जो सब्जियां हैं जो जिनके रूट्स फाइबरस है, जो टैप रूट नहीं है, उन्हें हमने फ्लैट ग्रो बैग्स में रखे हैं। और जो plants हैं जिनके रूट्स डीप जाते हैं उन्हें हमें डीप ग्रो बैग दिए हुए हैं। ये हमारा सैंड सॉरी सॉइल बनी है, उसमें हम धनिया लगाने वाले हैं। आ, ये आप देख सकते हो वापस रिंगन है, दैट इज़ बैंगन, ब्रिंजल। ये बड़े plants हो गए ब्रिंजल के, ये छोटे हैं। ये ये पालक लगाया हुआ है, थर्माकोल का बॉक्स है उसमें हमने पालक लगवा दिया है। काफ़ी खूबसूरती से ग्रो हो रहा है ये।
बीच बीच में हमने इंसेक्ट ट्रैप्स लगाए हैं ताकि मिली बग्स और वो सब कुछ है उसका अटैक ना हो, क्योंकि हम कोई भी पेस्टिसाइड यूज़ नहीं कर रहे हैं। इसमें जो हम पेस्टिसाइड यूज़ कर रहे हैं वो हम गार्लिक और चिली का जो स्प्रे आता है वो करने वाले हैं, इनफैक्ट रेगुलरली करते हैं। ये है बैंगन के पौधे, कुछ छोटे हैं कुछ बड़े हैं, आप अपने हिसाब से लगा सकते हो। आपके फैमिली की जितनी स्ट्रेंथ है उसके हिसाब से आप ग्रो कर सकते हो, प्लांटेशन कर सकते हो ज़रूरत के हिसाब से। हमारी जो है हम मोस्टली चार चार के बैचेस में करते हैं। तो रिंगन ऐसा है, ब्रिंजल जो होता है, ओके, बैंगन, वो ऐसा है कि सीजनल नहीं है और काफ़ी चलता है अगर आप उसको अच्छे से खातर डालो। एक मेन चीज़ आपको याद रखनी है कि जैसे ही आप हार्वेस्ट ले लो आपको उसको खातर डालना ही है। हर पंद्रह दिन में आपको खातर डालना है। जब आप हर पंद्रह दिन में जियो मैन्योर यूटिलाइज करते हो तो प्लांट को न्यूट्रिएंट्स जो होते हैं वो कम नहीं होते हैं और वो पूरी स्ट्रेंथ से आपको फ्लावर्स फ्रूटिंग देते हैं। आप देख सकते हो ये टमाटोज़ है, इसमें हमने कोई भी सकर्स को कट नहीं किया, सारे सकर्स को हमने वैसे का वैसा रखा है, जिसकी वजह से एक प्लांट में से ढेर सारे ब्रांचेज आ रहे हैं और उसमें से हमें ढेर सारे टमाटोज़ मिल रहे हैं। हमने भिंडी के भी पौधे रखे हैं, काफ़ी सारे भिंडी यहाँ छोटे हैं, वो साइड में बहुत बड़े भिंडी हैं, फूल भी अच्छे से आए हैं। ये हमने जो रिंग बनाया है वो वेंस के लिए है या टमाटो के लिए, जो प्लांट वीक होता है उसे हमें सपोर्ट देने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। ये आप देख सकते हो धनिया कितना ज़्यादा आया है, अड़ोस पड़ोस में बांटने के बाद भी इतना रह जाता है और रेगुलर बेसिस पे हम हार्वेस्ट लेते हैं इसका। तो देख सकते हो कितना इजी है kitchen gardening. ये जो है ये वीक पौधों के लिए हम इसे क्या बोलते हैं सपोर्ट देते हैं। हर प्लांट को सपोर्ट की ज़रूरत होती है। रिंगन देखो कितना खूबसूरत से आया है, इसमें हमने कोई भी पेस्टिसाइड यूज़ नहीं किया है। कितने सारे लगे हैं देखो, ये सिर्फ जियो मैन्योर का कमाल है। एक ही पौधे पे चार पांच रिंगन लगे हैं, बैंगन लगे हैं और कितने खूबसूरती से हुए हैं। हमने उसे एक अलग टाइप से बांध के रखा है ताकि वो बाहर न जाए, ताकि दूसरों plants को सनलाइट अच्छे से मिले। और इतने रिंगन देने के बाद, इतने बैंगन देने के बाद भी उस पर बहुत सारे फूल आ रहे हैं। तो ये कमाल है जियो मैन्योर का, इसलिए कहते हैं जियो मैन्योर कंप्लीट फूड है सारे plants के लिए, क्योंकि जियो मैन्योर में मैक्रो और माइक्रो न्यूट्रिएंट सारे होते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे सारे टाइप के सब्जियाँ भी लगी है और ग्राफ्टेड फ्रूट्स भी लगे हैं। यहाँ बेल भी लगी है करेले की, दूधी की, वाटरमेलन भी है, बहुत सारे वैरायटीज़ रखे हैं। अभी रही बात बीज की, तो बीज आप आइदर आपके जो लोकल नर्सरी है वहाँ से मंगा लो या फिर ऑनलाइन भी मंगा सकते हो, नर्सरी में मिलते ही हैं अच्छे खासे। आप सैपलिंग्स भी लेके आ सकते हो ढेर सारे।
तो इससे क्या होगा, आपके जो plants हैं वो आराम से अच्छे से ग्रो हो जाएंगे। आप सैपलिंग लेके आते हो तो जल्दी ग्रो होगी, सीड से लेके आते हो तो आपको वेट करना पड़ेगा। हाइब्रिड सीड्स मंगाने होते हैं आपको ताकि वो अच्छे से वही बीज आप अगेन यूज़ कर सकते हो। एक बार आप अगर पैकेट लाते हो तो आपको काफ़ी हो जाता है, दो तीन साल के लिए देखने की ज़रूरत नहीं है। मैं हमेशा बीज को ऑर्डर नहीं करती हूँ। ये जो आते हैं मेरे पास फ्लावर्स और फ्रूट्स, एक दो मैं वैसे ही plants पे छोड़ देती हूँ तो वो पक जाते हैं, फिर उसी सीड को मैं यूटिलाइज़ करती हूँ नेक्स्ट बैच लगाने के लिए। सो इस तरह से मैं मुझे हार्वेस्ट भी मिलता है और सीड्स भी मिलते रहते हैं, अड़ोस पड़ोस में भी देती हूँ। आप देख सकते हो पालक कितना आया हुआ है। पालक आप जितना हार्वेस्ट करोगे उतना ज़्यादा वो ग्रो करेगा, पत्ते उसके उतने ही ज़्यादा ग्रो हो जाएंगे, बड़े हो जाएंगे। अगर आपका पालक अगर आपने लगाया है और उसके पत्ते बड़े नहीं हो रहे, इसका मतलब ये है कि उसको न्यूट्रिएंट्स कम मिल रहे हैं, तो आपको देखना है। ये मिर्ची के पौधे हैं, इसमें कैप्सिकम भी है और डिफरेंट वैरायटीज़ है, लाल मिर्ची भी है, काली मिर्ची भी है। सो डिफरेंट वैरायटीज़ के मिर्ची एक साथ लगाया है, क्योंकि मिर्ची ये सेल्फ पॉलिनेटिंग है, तो आप जितने मिर्ची एक साथ लगाओगे उतना क्या है आपका प्लांट अच्छे से ग्रो हो जाएगा। और जब हम मिर्ची हमारी होती है, उस पर फ्लावर्स आते हैं तो चींटी आने के चांसेस होते हैं, तो इस तरह से हम उसे गार्लिक का जो पेस्ट होता है, स्प्रे होता है, उससे हम स्प्रे करते हैं ताकि कोई भी इन्फेक्शन ना लगे। हम इन्फेक्शन लगने के पहले से इसे ये ट्रीटमेंट देते हैं। आ, हम बिलीव करते हैं precaution is always better than cure. तो ऐसे कुछ चीज़ें हैं जो हम हमेशा ट्राई करते हैं कि ये ठीक तरह से हो जावे। आ, आप भी ऐसे लगा सकते हो और कमेंट बॉक्स में बताना कि कैसे आपका क्या अपडेट है, कैसा आपका किचन गार्डन के साथ एक्सपीरियंस है। ये ट्रैप देख सकते हो कितने सारे मक्खी लगाए हुए हैं, और ये सारे बग्स हैं। एंड ये देखो यहाँ पे बेल लगी हुई है, यहाँ पे करेले भी लगे हैं। काफ़ी खूबसूरत है, काफ़ी इजीली हो जाता है करेले। एक बेल से भी बहुत सारे करेले मिलते हैं, दो तीन किलो करेले तो रेगुलरली मिलते ही रहते हैं। हमने दो, दो बेल लगाए हैं और ये बेल सीजनल होता है, तो आप क्या कर सकते हो, थोड़ी सी बेल बड़ी हो गई तो थोड़ा पार्ट उसका मिट्टी में डालोगे तो उसमें से और एक प्लांट आएगा। हम एक ही प्लांट लगाते हैं, उसके ही और सैपलिंग्स बना देते हैं थोड़ी थोड़ी बेल मिट्टी में डाल के। आप देख सकते हो पूरी की पूरी बेल जो है वो अच्छे से ग्रो हो गई है। यहाँ पे मैंने फ्लावरिंग plants भी लगाए हैं। गेंडे जानबूझ के लगाते हैं ताकि मच्छर ना आए, और जो नेक्टर लविंग plants हैं उन्हें हमें ज़्यादा लगाया है ताकि क्या है हनी बीज आ जाए और अपना पॉलिनेशन का काम करे, ताकि हमारे plants में फल लगे, फूल लगे, फल लगे और उनका पॉलिनेशन अच्छे से हो जाए। तो ये थी कुछ टिप्स जो आप भी कर, आप भी यूज़ कर सकते हो और काफ़ी खूबसूरती से होता है ये।
आशा करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, इंस्पायर हो गए होंगे। थोड़ा भी अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। Till then thank you.